मैं हूँ Sophie Brown, 11 best-selling novels की author और फिर एक बहुत बड़ी flop मैं राइटर बनी ता कि मैं अपनी मर्जी से कहानिया लिखूँ इसले नहीं कि कोई भी एरा गैरा मुझ पर चला है ये कभी शांतनी होगा, ये एक बवंडर है मुझे लगा था आप राइटर नानू की वज़े से बनी थी आप उनकी बाबर शॉप में बैक कर उनकी कहानिया सुना करती थी ना आप हमेशा सही वो कासल देखना चाहती थी ना हाँ तो देख लिया कासल? हाँ देखकर आये, बहुत खुबसूरत है वो पिकने वाला है सोफी ब्राउन माइल्स डनबार ये ये चाबी है मेरे कासल की मगर इससे पहले कि हम शुरू करें मेरी कुछ शर्त है 90 दिन का कॉंट्राक्ट होगा क्रिस्मस तक का तुमें शिफ्ट होना होगा तुम शिफ्ट हो रहे हो? नहीं क्या? हमारे कासल की नहीं मालकिन के नाम पांचवा नौब यहीं मरा था उसके डिपाजित के पैसे से लोन भर दूँगा उसकी जिन्दगी ऐसी जहन्नूम बना दूँगा उसे अपनी हलती का आहसास होगा और चलती बनेगा तुम तरवाजा लॉक कर सकते थे मेरा घर है यह फिलहाल कुछ देनो यह जगा मेरी फैमिली हिस्ट्री से जुड़ी हुई है अगर तुम मुझे यहां से भगाने की कोशिश कर रहे हो तो मैं डर के बातों वालों में से नहीं मेरी जहां पना जहां पना नहीं बादशा कही मन तो कर रहा है दुनिया की सारे गंदे नाम इसे दिए किसी को एक बार फिर से अपनी जिंदगी में जगह देने की कोशिश तो कीजे ऐसा विलकुल नहीं सोचा था मैंने कि तुमारा होगी आपका मुस्कुराता हुआ जहरा भी मुझे बहुत दिनों बात देख रहा है तुम्हें कासाल चाहिए तो तुम्हारा है तुम कितनी महनत करके यहां तक पहुँची हो तुम्हारा करियर और इसके बिना तुम हो गया शायद यहीं मेरी जिंदगी की नहीं शुरुआगा क्यूंकि तुम्हारी जड़ें यहां से जुड़ी हैं हमारा क्रिस्मिस के बाद क्या होगा यह वही है मॉप यह मेरी बेटी है अलेक्सी चलो बाद में बात करते हैं वह भी सिर्फ एक महने के लिए जी नहीं पिल्कुल नहीं अब आप पासकते हैं नेटफ्लिक्स के अल्टरा एच्टी एकाउंट सिर्फ थाई-सो रुपय में वह भी पूरे महने के लिए कैसे यह जानने के लिए या तो यहां पर क्लिक करके हमारे डीटेल्ड वीडियो को देखिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये गए हमारे वाट्सैप नमबर पर हमसे तुरंत कॉंटेक कीजिए